कवरे विस्तार से गमरिय थाने अंत्रगत सुधा डेरी के पास तेज रफतार हाईवा ने आटो को ठोकर मार दिया जिससे आटो पलट गई आटो पर सवार चार लोगों को घायल आवस्था में एमजम अस्पताल में भरती कराए गया है क्या ना एक इस किया दो कि ना आपके रहुल सी आ करण रथे कई ना तर रहते का है अच्छा कहा से कहा रहता है अच्छा तो ने पर अपर पर इब हो यह गोना पीछे से आरा था और लेक्क जा रा तो चारए पांड बीच पर घुशा दिया थिए तप इम विस वार्त आफ न प्राइबर मिला करके साथ जार से घायल कर दिया। सराइं के लथाना अंतरगत नारायन धी में दो सगे भायों की बीच किसी बात को लेकर विवाद होने के बाद छोटे भाई नामो प्रधान ने बड़े भाई अंकित प्रधान पर कुदाल से हमला कर घायल कर दिया। घायल को एमजब मस्पताल में भरती कराया गया है। दिन में किसी समय खेत में पानी काटके लेगिया था। तब तक ये बेट हुआ छोटा भाई से पूछे कि कहे हमारा खेत सब पानी लेगिया थोड़ा पानी रखने तब तक हो खाली अथे और फड़वा कुदाल लिये हुए थे। अब कुदाल से बार करते गया। जैसे पैर में मादी पैर पूटिया तो ये पानी में उल्टी तरह गीरा बता तो इसी में पुरा चाहा। मुह में पीठी में। मुह में छे जाया थोट है तुदाल उदर भूस गिया है पीठी में। कुलार मिशी विद्याले में छात्राओं को अब तक माक्षिक नहीं मिल पाए हैं। जिससे कई छात्राएं छात्र विर्टी लेने से वन्चित होती जा रही है। उपायुक्त के पास गुहार लेकर पहुची ग्रेजुट कॉलज के छात्राओं ने मांग की है कि छात्र विर्टी के लिए आंतिम तिथी 30 सितंबर रखा गया है। पर उन्हें माक्षित नहीं मिलने के कारण वे फॉर्म फिलप करने में आसमर्थ हैं। जिससे वे छात्र विर्टी से वांचित हो जाएंगे। सुरेश मुखी द्वारा मुन्ना घोष पर प्रात्मी की दर्च किये अभी एक दिन भी नहीं हुआ है। कि मुन्ना घोष के परिजिनों ने सुरेश पर पैसे मांगने का गंफीर आरोप लगाया है। धतकिडी में इन दिनों मुखी समाच के अंदर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। रविवार को सुरेश मुखी ने स्कॉर्पियो वाहन में तोड़ फोड के लिए मुन्ना घोष और उनके सहयोगियों पर प्रात्मी की दर्च कराई थी। इधर सोमवार को मुन्ना घोष की पुत्री वा अन्य पडिजन उपायुक्त के पास पहुचे। उन्होंने सुरेश मुखी पर रंगदारी मांगने का आरोप लगाया है। जब जब मेरा चाचा का गवाई आरा तब तब कुछ ना कुछ करके जिसे लोखन गवाई ना दे और खलिया मुखी निकल जाए और लोखन दोनों पाटनर्सिक होके हम लोखन को दवाव करना चाहरे। क्या नाम है पापा का? मुन्ना गोस। मेरा नाम पुजा गोस। मेरा नाम पुजा गोस। और ब्रेक के बाद अगली खबर सराइकिला की है। सराइकिला खरसवा जुले के चांडल प्रखंड में दसाई नाच और सफीद काशी फूल में दुरुका की आगवन के प्रतीक माने चाते हैं। ग्रामीन घूम घूम कर दसाई नित्ते कर रहे हैं। ये द्रिश्य है सराइकिला खरसवा जुले के चांडल प्रखंड का। यहां ग्रामीन दुर्गा पूजा के दस दिन पूर्व ही सफेद काशी फूल के फूटते ही घरों से निकल पगते हैं। और घूम घूम कर दसाई नित्ते करते हैं। वे दश्मी के दिन अपने घरों में वापसी करते हैं। यह परंपरा वर्षों से चली आ रही है। दसाईन रित्ते और काशी फूल का एक दूसरे से गहरा नाता है। ग्रामीन साल में एक बार प्रसफुटित होने वाले काशी फूल को देख दुर्गा पूजा की तयारियों में जुढ जाते हैं। कुछा परंपरा वाले का चली आता है। अब दुर्गा पूजा का आगावन हो गया। हल्दी पोखर के नजदीक रसून चोपा गावन में ट्रिबल वन सेव लाइफ हॉस्पिटल द्वारा स्वास था आपके द्वार कारेकरम कायोजन किया गया। सुदूर ग्रामिन शेत्रू में ग्रामिनों को स्वास्थ सेवा देने के उद्धिश से ट्रिबल वन सेव लाइफ हॉस्पिटल द्वारा स्वास्थ आपके द्वार कारेकरम कायोजन किया गया। इस मौके पर वेभी ने गाउं के ग्राम परधान माजी बाबा और मुख्याओं को डॉक्टर ओपी आनंद ने समानित किया। इस दौरान ग्रामिन महिलाओं द्वारा स्वास्थ कारेकरम भी पेश किया गया। अपने संबोधन में डॉक्टर ओपी आनंद ने कहा कि गाउं गाउं में कैम्प लगा का ग्रामिनों को चुकित्सिय सेवा मुफ्त में दी जाएगी। कर दो अपने सेवा मुफ्त में मुफ्त में जाएगी। साग कर दो मुढाण सबस्वाया साग Cancer आप लोगों ने अपने बेस्ट समय से जमय निकाल कर इस कालिक्रम में आने कर काम किया है मैं आप सबों का बहुत धन्यवाद देता हूँ मित्रों एक मिशेस उद्रिस से हम लोगों ने इस बात को मिलाईए अपने संकल्प को जोड़िये अपने संकल्प को दोराएए और इसके लिए हम लोग जैसे संकल्पाट करने जाए से तुछाप सतम होगा उसे हम लोग एक हम लोग ceiling करेंगे उसमें हम लोग एक और सुधाल करेंगे जितने महाजी और गाउं के परणान आये हैं या प्रमुख बैक्ती आये हैं उनको हम लोग अपना अपना हॉस्पिटल करें लेटर पैट दे देंगे वो जिस पेसेंट को लिपके दे देंगे उसका हम लोग इलाज उनके हिसाब से कर देंगे मतलब आप लोग अपना फोर नमबर रेइस्टर्ट कराई आपको फोर करके आपके गाउं में हम लोग जाएंगे और वहाँ पर कैम लाएंगे छोटा कैम ज्यादा ज्यादा किसी काम में दुर्गोट्सों के मौके पर शहर के जाने माने विकास ज्वेलर्स में आफरों की भरमार है चांदी और डायमंड के गहनों पर 100% तक की छूट जबकि सोड़े के गहने पर 50% तक की छूट दी जा रही है पुजात वहारों को देखते हुए विकास ज्वेलर्स वारा तरह-तरह के आकर्शे को पहार भी दीजा रही है यहाँ हॉलमात के शूद गहने दीजाते है जो ग्रहागों के विश्वास पर अब तक खरे उठरे है जिसे ग्राम के सोने खरी दे जाते हैं उत्ते ही ग्राम की चांदी भी मुफ्त दी जा रही है तो आजेन टैसे मैं आ vollे अजो करे किस दया है डते से घाल किया भी मुथति तो प्ड़न ना घ्ğlड़ सारय कि म्यागी तो कि अभी मोद्क बाइव चुछ है इस भी में बेह अब ही सीके जान 14순 baix ऐ disciplines